अस्सलाम वालेकुम। आज हम शेयर करने वाले हैं सोया चंक का टिकिया बनाना, जो बहुत ही इजी एंड बहुत ही डिलीशियस रेसिपी है, जो कि अगर घर में कुछ भी ना हो, अगर आपका टिकिया खाने का दिल चाहे तो आप इस तरीके से अगर शामी टिकिया बना के तैयार कर लेंगे तो कोई भी नहीं समझ पाएगा कि ये गोश्त का टिकिया है या फिर सोया चंक का। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे प्रेशर कुकर लेना है, जिसमें आपको सोयाबीन जो कि मैंने दो सौ ग्राम लिया है उसको अच्छे से धो लिया है मैंने, और धो के बस सारे सोयाबीन को यहाँ पे आपको कुकर में डाल लेना है। और इसमें डालनी है आपको पचास ग्राम से थोड़ा ज़्यादा पचहत्तर ग्राम है ये, तो इसमें थोड़े से चना दाल ऐड करने हैं। बाइंडिंग के लिए चना दाल डाल सकते हैं आप। और इसके बाद कुछ मसाले हैं, इसमें साबुत मसाले ऐड करने हैं, जैसे कि एक चम्मच धनिया लिया है, दो सूखी लाल मिर्च ली है मैंने, थोड़ा सा काली मिर्च लिया है और यहाँ पे थोड़ा सा ज़ीरा लिया है। तो सफ़ेद ज़ीरा है तो आप सब हाफ टी स्पून करके और वन टीस्पून धनिया पाउडर ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे एक टेबल स्पून नमक ऐड किया है मैंने टेस्ट के अनुसार। अब इसमें डालने हैं मुझे खड़े यहाँ पे अदरक और लहसुन। तो यहाँ पे पेस्ट यूज़ नहीं कर रही हूँ, खड़े दाने में यूज़ कर रही हूँ। तो कुछ मैं लहसुन की कलियाँ और कुछ अदरक के टुकड़े हैं जिसको मैंने छील लिया है, इसके ऊपर की परत निकाल दी है और बस धो के इसमें शामिल कर दिया है। अब यहाँ पे चलिए इसमें सारी चीज़ों को इसमें यहाँ पे अच्छे से हिला लेते हैं। और बस इसमें थोड़ा सा डालना है आपको पानी, एक से डेढ़ कप पानी डालना है। तब तक के लिए थोड़ा सा दो तेज़पत्ता मैंने ऐड कर दिया है और एक लौंग, इलायची एंड दालचीनी का जो टुकड़ा है उसको भी इसमें शामिल कर देना है, जिससे क्या है टेस्ट थोड़ा सा गरम मसाला टाइप का आ जाएगा, तो बहुत अच्छा फ्लेवर देगा। तो इसमें एक एक से डेढ़ कप पानी इसमें शामिल करना है। इतने में ये काफ़ी गल के अच्छे से हो जाएगा, चना दाल गल जाएगा। पानी एक्स्ट्रा नहीं डालना है, अगर पानी ज़्यादा हो जाएगा तो ये गीला टाइप हो जाएगा, जो बिल्कुल बाइंडिंग में प्रॉब्लम आ जाता है। तो बस इतना ही पानी यूज़ करें और बस प्रेशर कुकर की लीड लगा देनी है। दस से पंद्रह मिनट तक मैंने इसको देखिए अच्छे से बॉईल कर लिया है। आप देख पा रहे होंगे चना दाल और सोयाबीन बहुत अच्छे से बॉईल हो चुका है। दाल को आप अच्छे से हाथों से चेक कर सकते हैं और पानी भी पूरा अच्छे से सूख चुका है। तो चलिए इसको एक प्याले में निकाल लिया है। अब यहाँ पे एक ड्राई पेस्ट इसका तैयार कर लिया मैंने। आप देख पा रहे कितना सूखा से ये ड्राई पेस्ट तैयार हुआ, एक ज़रा सा भी ये मतलब गीलापन नहीं आना चाहिए, बाइंडिंग में प्रॉब्लम होता है। यहाँ पे मैंने दो बड़ा ऑनियन चॉप्ड कर लिया है और एक बिस्ता तैयार कर लिया है मैंने। तो मैंने जितना ऑनियन मैंने वैसे डाला है वैसे ही मैंने फ्राई किया हुआ, सेम वही क्वांटिटी में मैंने फ्राई किया हुआ ऑनियन भी डाला है। तो फ्राई किया हुआ ऑनियन डालने से क्या होगा, कबाब का टेस्ट बिल्कुल बीफ कबाब की तरह आ जाएगा और बहुत टेस्टी लगता है ये। तो यहाँ पे चॉप्ड किया हुआ धनिया मैंने यहाँ पे डाल दिया है। यहाँ पे हरी लाल मिर्च मैंने कट के डाली है, दो तीन हरी लाल मिर्च है जिसको मैंने बारीक टुकड़ों में काट लिया है। अब बस इन चीज़ों को थोड़ा सा अच्छे से मिला लेना है ताकि जो है मसाले जो है प्याज, धनिया और मिर्चा सारे अच्छे से जो है ना ये पेस्ट में मिल जाए। तो बस इसको अच्छे से सब चीज़ों में मिक्स कर देना है।
अब चलिए इसको कवर कर देते हैं। दूसरी तरफ एक अंडा फोड़ना है, जिससे अंडे से क्या होगा, अंडे हम अंदर भी ये शामिल कर सकते हैं, लेकिन ऊपर से अगर इसको लपेट लेंगे अंडे में तो बहुत अच्छा सा ये एक बाइंडिंग तैयार होता है, जिसमें थोड़ी सी नमक और थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर डाल के अंडे को फेंटा लगा के आपको अलग साइड में रख लेना है। और जब शामी टिकिया तैयार हो तो अंडे का काम है। चलिए मैं आगे भी दिखाती हूँ क्या काम है। तो यहाँ पे देखिए जो मैंने बना के रखा है, इसमें हाथों में थोड़ी सी सरसों ऑयल लगा ली है। और यहाँ पे जो मैंने शामी टिकिया का जो मैंने मसाला तैयार किया है, जो दाल वगैरह है, इसको अच्छे से देखिए गोल कर लेना है आपको। जिस तरीके का टिकिया का शेप होता है, आपको हाथों में दबा दबा के बिल्कुल मीडियम साइज़ के जो शामी टिकिया के साइज़ होते हैं उसी तरीके से आपको बना लेना है। दबा दबा के दोनों तरफ से अच्छे से बन दबाने हैं ताकि आपको फटे ना। जब ये फ्राई होते हैं तो थोड़े से ये सॉफ्ट होते हैं तो फटने का ये डर होता है। तो आप देख पा रहे हो कितना अच्छा सा शेप बनने दे दिया है। ये बिल्कुल देख के नहीं समझ आ रहा है कि ये कि ये बीफ का शामी कबाब है या फिर ये सोया चंक का है। तो इसी तरीके से आप शामी टिक्कियों को, सारे शामी टिक्कियों को हाथों में ऑयल की मदद से बस इसी तरीके से इसी शेप में आपको बना के तैयार कर लेनी है, बराबर बराबर, कोई मोटा पतला किसी तरफ नहीं होना चाहिए। तो इसी साइड में आपको तैयार करना है। तो दूसरा वाला भी मेरा टिकिया तैयार हो चुका है, देख पा रहे हैं एकदम बराबर में। तो इस तरह से सारे टिकिए हमने तैयार कर लिए हैं बराबर शेप में। तो चलिए इसको फ्राई करते हैं। तो फ्राई करने के लिए फ्राई पैन चढ़ा दिया है, यहाँ पे मैंने ऑयल ऐड करनी है। तो ज़्यादा ऑयल ऐड नहीं करना है, बस थोड़ा सा इतना ऑयल ऐड करें कि पचास ग्राम तक का ऑयल लगना है। और बस ऑयल अच्छे से थोड़ा सा गर्म हो जाए तो बस यहाँ पे अंडे का जो मैंने मिक्सचर रखा था फेंट के, उसमें आपको टिकिए को डालना है। और बस टिकिए में दोनों तरफ से अच्छे से इसको मिक्स करना है, अच्छे से इसकी बाइंडिंग हो जाएगी, जिससे क्या होगा कि अंदर का जो है वो हिस्सा टूटना नहीं है। बस इसी तरीके से आपको डालना है। यहाँ पे आप ऑयल मेरा देख पा रहे होंगे मीडियम गर्म है, ज़्यादा हाई फ्लेम पे ऑयल गर्म नहीं करना है, वरना क्या होगा कि मैंने अंडा का जो ऊपर में परत लगाया उससे क्या होगा कि ऊपर का ये जो है ना हिस्सा वो जल जाएगा और अंदर बिल्कुल कच्चापन आ जाएगा। बस इसी तरीके से सारे टिक्कियों को आपको इसी तरीके से डाल देना है। और गैस के फ्लेम को एकदम लो फ्लेम पे ये प्रोसेस करना है। लो फ्लेम पे इसको फ्राई करना है। दो से तीन मिनट के बाद हमें पलटी लगानी है, जी इसलिए दो से तीन मिनट के बाद पलटी लगानी है ताकि ये अपना शेप जब तक नहीं ले लेता, थोड़ा सा इसमें हार्डपन नहीं आ जाता तब तक इसको छूना नहीं है, वरना ये टूट जाते हैं अगर आप इसको संग संग टच करते हैं तो। तो बस इसी तरीके से दोनों साइड अच्छे से ब्राउन कलर के आपको फ्राई करके तैयार करने हैं। बोथ साइड अच्छा सा ब्राउन होना चाहिए। आप देख पा रहे हैं कितना प्यारा सा इसका कलर आ गया। आप क्या देख के जज कर पा रहे हैं कि ये बीफ का टिकिया है या फिर सोया चंक का, बिल्कुल डिफरेंट नहीं और टेस्ट भी बिल्कुल सेम ही आता है। तो आप अगर घर पे मेहमान नवाजी में इस टिकिया को बना के सर्व कर देते हैं तो कोई भी नहीं समझ पाएगा कि ये सोया चंक का टिकिया है या फिर बीफ का, जो बहुत डिलीशियस एंड बहुत टेस्टी बन के तैयार होता है। तो इसी तरीके से देखिए सारा टिकिया मैंने फ्राई कर लिया है और ये बहुत अच्छे से बन के तैयार हो गया है। बहुत अच्छी सी स्मेल आ रही है, जिससे मैंने गरम मसाला जो यूज़ किया है वो बिरयानी का हल्का सा टच दिया है मैंने इसमें, जिससे क्या है कि इसका अंदर का फ्लेवर बहुत अच्छा सा आएगा, देखने में भी बहुत टेम्पटिंग ज़बरदस्त लग रहा है। तो मेरी आज की ये सोया चंक का टिकिया जो मैंने शेयर किया आप लोगों के साथ। अगर रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल में नए हैं तो kindly like share and subscribe करके जाइएगा। फीडबैक देना मत भूलिएगा। दुआ में याद रखिएगा। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।